नमस्कार मैं कनिश्का आप देख रहे हैं मा खबर आज इस वीडियो में बात करेंगे भारती बैडमिंटन स्टार पीवी सिंदू के बारे में पीवी सिंदू का जनम 5 जुलाई 1995 को तेलंगाना में हुआ उनके पिता का नाम पीवी रमन है और उनकी माता का नाम पीवी विजय है उनके माता पिता दोनों ही हमारे देश के पूर्व वालिवोल खिलाडी रह चुके हैं उनकी एक भेन पीवी दिव्या है पीवी सिंदू के पिता पीवी रमन कोच साल 2000 में अरजुना अवार्ड से समानित किया गया था उनकी खेल में रूची होने का यह भी कारण हो सकता है कि उन्होंने अपने घर में हमेशा ही इस तरह का महौल देखा पीवी सिंदू पुलेला गोपी चंद से प्रवावित हुई और 8 साल की उमर से ही बैडमिंटन खेलना शुरू कर दिया था अब बात करते हैं पीवी सिंदू के ट्रेनिंग और कोचिंग के बारे में सिंदू ने बैडमिंटन सीखना शुरू सिकंदरबाद में इंडियन रेलवे इंसिट्यूट ऑफ सिंगल इंजिनरिंग एंड कॉम्निकेशन में पुलेला गोपीचंद की बैडमिंटन अकैडमी में दाखिला लिया सिंदू के कोच पुलेला गोपीचंद के अनुसार सिंदू ने सबसे खास बात यह है कि वह कभी हार नहीं मानती और कोशिश करती रहती हैं कोचिंग कैम्प उनके घर से 56 किलोमीटर दूर होने के बाद आवे वो रोज समय पर जाती थी अब जानते हैं पीवी सिंदू के कैरियर के बारे में छोटी सी उमर में ही सिंदू ने बड़ी सफलता हासिल की उनके कैरियर के बारे में साल 2009 में कुलेंबो में आयोजित सब जूनियर एशियन बैडमिंटन्शिप चैंपियंशिप में सिंदू अंतराष्टे स्तर पे मेडलिस्ट रही। साल 2010 की इरान इंटरनेशनल बैडमिंटन चैलेंज में सिंगल्स कैटिग्री में उन्होंने सिल्वर मेडल जीता ये ही नहीं मेक्सिको में आयोजित जूनियर वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियंशिप में सिंदू ने फाइनल तक पहुँची साथ जुलाई 2012 में सिंदू ने जपानी खिलाडी नोजवामी को फाइनल में हराया और एशियन यूथ अंडर 19 चैंपियंशिप जीती 2012 में चाइना की ओलंपिक गोल्ड मैडलिस्ट को हराया और सबको चुका दिया 2013 में चाइनीश खिलाडी को वर्ल्ड चैंपियंशिप में हराकर भारत की सिंगल पहली मैडलिस्ट बने बात करें 2014 की तो ग्लास ग्लो कॉमन वेल्ड गेम में वूमेंस सिंगल की सैमी फाइनल स्टेज तक पहुचने के बाद भी वो हार गई नवंबर 2015 में मकाउ ओपन ग्राउंड फिक्स गोल्ड में अपना तीसरा वूमेंस सिंगल जीता जानते हैं सिंदू का अगला मैच कहां और कब है सिंदू का सैमी फाइनल मैच 31 जुलाई को दुपैर 3 बच के 20 मिनट से इस मैच में पीवी सिंदू का सामना चीन की टाइफे से है सिंदू की उपलब्दी की बात करें तो 2016 में चाइना ओपन 2017 में बोधी इंटरनेशनल इंडियान ओपन कोरिया ओपन वर्ल्ड टूर फाइनल अब जानते हैं पीवी सिंदू से जुड़ी रोचक जानकारी सिंदू हमेशा से ही महनती रही सिंदू बैडमिंटन ट्रेनिंग रोज सुबा 4 बच के 15 मिनट से किया करती थी इस प्रकार सिंदू ने अपना ही नहीं देश का नाम भी रोशन किया हमारे साथ जुड़े रहे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सस्काइब करना ना भूलें